हेलो अब्रीबन आई वेल्कम वी इन देश वीडियो आज हम लोग देखेंगे चैप्टर एट प्रोपर्टीज ओफ वाटर ओके तो बने रहे हमाले साथ इस वीडियो में और इंजोई किजी और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज को लाइक किजी और होट समर डे वेन यू गो बैक होम फ्रोम स्कूल यूर मदर में गेव यू कूल निमू पानी टू ड्रिंग ओके आपकी मां आपको पीने के लिए निमू पानी दे सकती है हां और अक्सर देती ही है चुकि बच्चे जब घर जाते हैं तो मां बहुत इंतजार करती है कि कब म अंदर रुपा होता है उस समयना जी हां हमको भी अनुबह हुआ था और देखिए आगे कर्शन करते हैं आदे से जब भेरे रिफ्रेसिंग ड्रिंग ओके यह जो ड्रिंक है यह बहुत रिफ्रेसिंग आनि एनर्जी देता है बोटी में हम लोग को अच्छा लगता है डियो निमू पाने को तो टेक वाटर यह ग्लास टंबलर एक ग्लास टंबलर में हम लोग को वाटर ले लेना है एड़ वन टीर स्पून ऑफ सुगर इनिट ओकी सुगर एक चमज सुगर डाल देंगे देखिए आप यहां पे डाला जा रहा है और यह ग्लास टंबलर इसमें क्या लिए गया है पाने दिया गया है अब क्या है ना हम लोगों को क्या करना पड़ेगा अश्चीर दिस मिक्सर उसको थोड़ा सम घुमाएंगे उसके बार क्या होगा वाट ड्यू अब क्या अब्ज़र करती हो तो दस सुगर डिस एपियर इन वाटर जो सुगर आपने फिर से हम लोगों क्या करना थोड़ा सास्кив डालना है डालना है उसके बाद относ is we ए घुमाना मिक्शाण को कई स्टियर करना है तो वह मिक्स करना है मिक्स करनista ओक ड Cash करेंगे तो मिक्स हो जाएगा हाँ आप देखिए आगे फिर क्या होता है दे लेमन जूस इन सॉल्ट आल्सो डिसेपिर इन दो वाटर जो आपने लेमन जूस एड़ किया और सॉल्ट ये दोनों के दोनों क्या होगे डिसेपिर होगे नहीं दिख रहे हैं तो बहुत ही इंट्रेस्टिंग है वाई इस तरह से अपना त्यार हो रहा है आप देखिए डाइग्राम में पहले हम लोग लोग ग्लास टमलर वाटर लिए वाटर लने के बाद उसमें से चीनी एड़ किये चीनी एड़ करने के बाद थोड़ा साम लोग इसमें साल्ट भी एड़ कर दे रहे और साल्ट एड़ करने के बाद हम लोग इसमें थोड़ा निमू लेमन जूस भी डल दिये और इसको हम लोग तेज़े से खुमा दिये तो अपना क्या हो ना यहां पर यह देखिए तयार हो गया है मिक्चर हां निमो पाने जूस रेड़ी है फिर हम लोगों कहता है इस दिस सम काइंड ऑफ मेजिक क्या यह मैजिक है सब्स्टांस को हम लोग दो क्लासिफाय कर रहें पहला एक सब्स्टांस जो सब्स्टांस वाटर में डिजॉल्व हो रहा है और दूसरा इन सब्स्टांस जो वाटर में डिजॉल्व नहीं होगा यह देखिए अपना इन सब्स्टांस जो वाटर में डिजॉल्व नहीं होते कि अपना निवीव पानी त्यार हो गया हम लोग कैसे त्यार करते से इसके क्या होते हैं। वेन्या सब्स्टांस कॉम्प्लेटली मिक्सेस इन वाटर सच दाट इस पार्टिकल्स और नॉट वीजिवल इस इस तो आप गॉट डिजॉल्व इन वाटर ओके जब किसी सब्स्टांस को वाटर में डाल देते हैं और उसके पार्टिकल्स फिरम को नहीं देखने लगे सब्स्टांस है वो वाटर में क्या हुआ दिजॉल्व हो जुका है को के द शब्सक्रांश को क्या कहते हैं हम लोग सब्सक्रांज सब्सक्रांश जानता अब इसके बहुत सोरải हैं बहुत सर्थ गजांबल क्या है? मुइतützen और टोस्तांट करको और क्या है? स्लिए हम लोग देख लें धूसरा अपना है। सोल्यूट एन सालवेंट या पे एक नया टोपिक आगया अपना solute क्या है और solvent क्या है इसके बारे में सीख लेते हैं तो वेरा में सबस्टांस डिजॉल्व कम्प्लिटी इन एने मीडियाम जब कोई सबस्टांस कम्प्लिटली डिजॉल्व हो जाता है किसी मीडियम में को कि तो we get a solution तो हम लोगो क्या मिलता है solution मिलता है दस by mixing sugar in water we get a solution of sugar in water तो जब हम लोग sugar को water में mix कर दिये तो हम लोगो क्या मिल गया solution मिल गया किसका solution मिल गया तो sugar का solution किसमे water में मिल गया यह हम लोग समझ गये कि एक solution अपना त्यार हो जाता है जब हम लोग sugar को mix करते हैं किसमे water में आए नेक्स्ट पर अगर आपके हम बात कर लेते हैं The substance that gets dissolved in a medium to form a solution is called solute लेकिए जिर्फ substance को हम लोग dissolve करते हैं वो अपना क्या कलाता है वो कलाता है solute और आगे बात करें The medium in which the substance is dissolved जिस medium में हम लोग substance को dissolve करते हैं वो medium क्या कलाता है मेरा solvent In the previous activity water is the solvent whereas sugar, salt, lemon juice are all solute अभी जो हम लोग activity किये activity 1 में हम लोग ने त्यार किया था निमो पानी उसमें से water में हम लोगों ने क्या क्या dissolve किया water में हम लोगों ने sugar, salt और lemon juice ये देखिए sugar, salt और lemon juice ये तीनों कितनी क्या होगी ये सब कहलाएं हमारे solute चुकि इसको dissolve किया जा रहा है कि इसमें water में और अपना जो water हम लोग लिए हैं ये क्या कहलाएगा ये कहलाएगा मेरा solvent ओकी तो ये हम लोग लर्ण रखेंगी कि जिस substance में हम लोग dissolve करते हैं वो अपना solvent होता है और जिसको dissolve किया जाता है वो क्या कहलाता है वो कहलाता है अपना solute वो कि नेक्स्ट हम लोग देख ले अई ये हम लोग चलेंगे अब अगला जो उपना topic होगा वो क्या है गौर की जिए solute और solvent तुम लोग जानगे कि solute हम लोग किसको कहरे है और solvent हम लोग किसको कहरे ये तुम लोग समझगे है और अब आता है अपना निया टॉपक जी आपना in soluble substances, okay, तो in soluble substances हम लोग किसको कहेंगे, वैसे substances जो water में नहीं घुलते हैं, वो कलाते हमारे in soluble substances, there are many materials that do not get dissolved in water, in the way sugar, salt and lemon juice do, जिस तरह से lemon juice, okay, हाँ, sugar, salt, water में dissolve हो जाते हैं, उस तरह से कुछ ऐसे सबस्टांस जो डिजॉल्ब नहीं होते हैं आने आप यूं समझे कि कुछ-कुछ सबस्टांस ऐसे हैं जो वाटर में डिजॉल्ब नहीं होते हैं जिस तरह से मेरा सूगर, सॉल्ट और लेमन जोस डिजॉल्ब हो गया था या हो जाता है तो वैसे substances को हम क्या कहेंगे जो water में dissolved नहीं होंगे वो कलांगे हमारे insoluble substances insoluble in water such substances are said to be insoluble in water यह सब substances क्या कलाते हैं insoluble water में एक activity हम लोग देख ले take some water लें या glass beaker और stumbler एक beaker लेंगे और उसमें हम लोग water ले लेंगे देखे यहां पर ले लिया गिया है इसके बाद क्या करेंगे add some sand to it and stir thoroughly फिर इसमें से हम लोग sand particles डालेंगे sand particles आप समझ रहे हो नग sand particles क्या होते आप समझ रहें तो वो sand particles लोग डालेंगे फिर क्या करेंगे हम लोग उसको mix करने का कोशिज करेंगे हाँ उसके बाद क्या करेंगे then add some stanny pee balls to the same container and stir again फिर उसमें pee balls डालेंगे यह देखिए pee balls डाले जा रहें पहले तो यहां पर हम लोगों ने क्या डाल दिया था send और send डालने के बाद फिर उसको हम लोग इसमें mix क्या कर दिये pee balls को और हम लोग उसको steer कर रहाने घुमा रहे क्या यह mix होगा नहीं यह mix नहीं होगा what do you observe देखिए हम लोग सो क्या पूछा गया what do you observe आप क्या observe करती हो तो यह हम लोगों को बताना है कि हम लोग क्या observe कि send and people do not disappear in water यह disappear नहीं होएंगे disappear नहीं होगे मतलब वो नहीं भूलेंगे आने कि दिखेंगे हमको they are seen clearly in water as separate entities ठीक है as separate entities means वो हमको दिखेंगे हाँ वो disappear नहीं होएंगे तो इसका मतलब क्या हुआ कि these are insoluble in waters ओकी this shows this shows that send and people do not dissolve in water it means send and people जो है नहीं होते हैं इससे हमको यह पता चल गया they are therefore said to be insoluble in water इसलिए हम इसको क्या कहते हैं हम इसको कहते हैं insoluble in water अब आईए we have observed earlier that lemon juice gets dissolved in water हम लोग पहले दो देख चुके हैं कि water में lemon juice मेरा dissolve हो जाता है do all liquids get dissolved in water क्या सारे के सारे liquid water में dissolve होते हैं यह हम लोगों से question कहा गया है तो आप बताने का प्रियास किजिए क्या जितने तरह के liquid हैं क्या सब के सब water में घुल जाएंगे नहीं घुलेंगे let us check this by performing the following activity आईए हम लोग एक्टिविटी देखते हैं और इससे हम लोग जानेंगे कि क्या सारे के सारे सबस्तांस water में drops of ink in one tumbler हाँ पहला जो tumbler है उसमें लोगो क्या डालना है इंक डालना है और दूसरा tumbler में क्या डालेंगे हम लोग mustard oil डालेंगे यह देखिए mustard oil इसके बाद हम लोग क्या करेंगा उसको mix करने का कौसिस करेंगे steer both the mixtures दोनों mixer को लोग गुमाएंगे क्या वो mix होगा what do you observe आप क्या observe करते हो यह हम लोगों से पुछा गया what do you observe तो देखिए हम लोग क्या observe करेंगे ink dissolves ink क्या होता है dissolve हो जाता है in water whereas mustard oil does not dissolve but mustard oil dissolve नहीं होता है it is not only solids and liquids that may or may not get dissolved in water we find that some gases are soluble in water while other are not केवन liquid or solid के साथ ऐसा नहीं है हम लोगों ने क्या देखा कि कुछ-कुछ solid ऐसे है जो water में घुल जाते है कुछ-कुछ solid ऐसे है जो water में नहीं घुलते है उसी तरह से liquid के बारे में हम लोगों ने पाया कुछ-कुछ liquid ऐसे है जो water में resolve करते है और कुछ liquid water में resolve नहीं करते है क्या ये liquid और solid के साथ ही ऐसा है gases के साथ नहीं है जी हाँ gases के साथ भी है कुछ-कुछ ऐसे gases भी है जो water में घुल जाते हैं कुछ ऐसे भी है जो water में नहीं घुलते हैं गैसे लाइक कारबन डापसाइड ऑक्सिजन डिजॉल्व इन वाटर तो कौन-कौन सा गैस डिजॉल्व होता है इसके बारे में हम लोग जान लें यह देखी परला है कारबन डापसाइड और दूसरा है ऑक्सिजन यह दोनों के दोनों gas water में डिजॉल्व होते हैं थोड़ी-थोड़ी मात्रा में small amounts में कहा गिया है और यह जो आपका oxygen gas इसमें से घुला हुआ हुआ है water में यह oxygen gas कौन युप्योग करता है तो aquatic animals use this dissolve oxygen for breathing ध्यांदी जी oxygen gas जो water में थोड़ी मात्रा में dissolve है वो किसके दोरा यूज हो रहा है तो aquatic animals के दोरा यूज के जाता है breathing किसम है हम लोग breathing करते हैं oxygen gas को लेते हैं carbon dioxide gas को छोड़ते हैं तो जो animal पानी में रहते हैं aquatic animal वो भी oxygen gas का use करते हैं बट जो oxygen gas water में dissolve है उसका use वो लोग कर रहे हैं आप देखिए वहीं दूसरी और हम लोग बात कर लें तो यह अपना जो है nitrogen gas on the other hand is insoluble in water nitrogen gas जो है न वो आपका water में dissolve नहीं करता है insoluble in water insoluble water में जी तो आप दीजी एग्जामपल hydrogen hydrogen gas भी water में dissolve नहीं कर रहा है कुछ और gases के नाम बता ये तो अपना हम ले सकते हैं ammonia gas ammonia gas तो आप ध्यान दीजीए कि मैंने कितने gases होगी nitrogen, ammonia, hydrogen कुछ और बता दीजीए आप chlorine ये देखिए chlorine तो ये सब गैस कुछ ऐसे है जो water में हमारे dissolve नहीं करते हैं तो अगर आप कुछ और लिख सकते हैं तो आप लिखिएगा comment box में मैं आपको reply दूँगा ओकी और कुछ ऐसे gases के नाम भी लिखने के कोशिश करेंगी जो water में dissolve होते हैं जैसे यहां पर दिया हुआ अपना carbon dioxide and oxygen ओके इसके अलावे भी अगर आप जानते हैं तो प्लीज आप comment box में लिखें मैं वहां पर आपको reply दूँगा तो आज के लिए इतना ही अब next topic जो अपना है floating and sinking इसको आप लोग next video lesson में पढ़ेंगे तब तक लिए धनवाद असा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए helpful है so please like this video and share with others and do some comment और हाँ अगर मेरे चैनल को पहली बार है तो please मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजी और बेल आकन के भी दबाएए ताक कि आगे आने वाले वीडियो की जानकरी आपको मिलती रहे थाइंप्स पर वाचिंग है वे गलूरियस टी आहेट